नमस्कार, Study IQ IS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है मैं विरद एक बार समक्षाप के फिर से हाजिर हुआ हूँ History on Map के आज लेक्चर नमबर 25 में आज 25 लेक्चर है और इसमें हम लोग पूर्व मध्यकाल के इतिहास को समझने का प्रयास करेंगे इसके पहले मैंने गुप्तवन्ष तक आपको पढ़ाया है उसके बाद गुप्तोत्तरवन्ष आता है आप उसमें खास तोर से वर्धन वन्ष पढ़ते हैं उसमें भी खास तोर से हर्ष वर्धन को पढ़ते हैं लेकिन वहाँ पर बहुत जादा उप्योग मैप का नहीं है इसलिए मैं उस पोर्शन को स्किप्प कर रहा हूँ लेकिन इसके बाद का जो इतिहास है वो मुख्यतोर से मध्यकालिन भारत का इतिहास शुरू हो जाता है मध्यकालिन भारत के इतिहास को शुरू करने से पहले मैं जो मध्यकालिन भारत से पहले की जो पूर्व की जो इस्थिती है उसके उपर चर्चा आपसे करूंगा तो आजका जो हमारा विशे है वो विशे यही है तो मैं कुछ पूर्व मध्यकाल के राज्य के ऊपर चर्चा करूंगा और खास तरह से उत्तर भारत में जो उत्तर भारत में जो पूर मध्यकाल के राज्य हैं उनके उपर हमारा discussion होगा Northern India में जो कुछ पूर मध्यकाल है उसमें discussion होगा इसमें जैसे कन्नौज का राजवंश है उसके उपर हमारी चर्चा रहेगी थोड़ा बहुत मैं आपको कन्नौज के बारे में उसकी location क्या हुआ उसका ठीक है उसके उपर थोड़ी चर्चा करेंगे कन्नौज की चर्चा है इसलिए प्रारंभ में हम कर लेंगे क्योंकि वर्धन वल्श जो है वो समाप्त होता है वो वहीं से शासन करते हुए आपको दिखाई देते हैं उसके बाद उसका क्या हुआ उसको हम लोग धिहान देने का प्रयास करेंगे वहाँ पर यश्व अर्मन का शासन बहुत important है फिर कुछ हिस्सा हम जो है वो कश्मीर का पढ़ेंगे ठीक है कश्मीर के कुछ राजवंश है जिनके बारे में हमको चर्चा करनी है और इसके अलावा कुछ प्रमुख जैसे जो हमारे राजपूत राजवंश है राजपूत राजवंश ठीक है ये राजपूत राजवंशों के उपर हमारी चर्चा होगी पूर्व में जो हमारे कुछ राजवन्ष है पूर्व के राजवन्ष यारी कि पूर्वी हिस्से के पूरव के राजवन्ष जो है राजवन्ष उन पर हमारी कुछ चर्चा होगी जैसे पालवन्ष है, सेनवन्ष है इन सब लोगों को आज हम लोग थोड़ा सा discussion करेंगे तो आज का topic हमारा आपको clear हो गया होगा कि हम लोग किस चीज को discussion करने वाले हैं ठीके, तो सबसे पहले हम इसमें कन्नाउज की स्थिती को देखेंगे और कन्नाउज की स्थिती को देखने के लिए हमें सबसे पहले map draw करना होगा तो चलिए आईए map draw कर लेते हैं हम लोग ठीके, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे इंडिया का जो map है, वो draw करेंगे तो आप लोग भी इसी तरीके से map को draw कर सकते हैं ठीके, जो भी है भारत का हिस्सा, पूरब का जो हिस्सा है यहाँ पर आप छोटा सा भूटान के लिए जगह छोड़ सकते हैं ठीके, बाकी यहाँ पर थोड़ी सी जगह आप नेपाल के लिए ऐसे करके छोड़ सकते हैं है और बाकी तो यह आपका जम्मीक शमीर वाला हिससा बनी जाता है इस तरीके से यह लोग यह लोग यह council सीखी गए और यह पूरब में इलाजस्तान वाला हिससा है और यह गुजरात के साथ इस जोड़ बात है नहीं। तो यह आप देखके चलोगा कि तक्रीबन जो है इस तरीके का हमको पॉर्शन देखने को मिलता है। अब इसमें जो कन्नौज वाला हिस्सा है। कन्नौज उत्तर प्रदेश को हम यहां पर चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं। ऐसे ऐसे करके आप उत्तर प्रदेश ठीक है ये आप देखोगे और यहीं से आप ऐसे करके ये आप देखिए मद्धप्रदेश है वो आप इस तरीके से बड़ी खुपसूर्ती से इसको ऐसे बना सकते हैं तो ये हमेशा हम चर्चा करते हैं आज भी इसके उपर चर्चा होगी और इधर की और का जो हिस्सा है आपको मालूम है फिर इसके आगे यहाँ पर बिहार है यहाँ पर नीचे की और बंगाल का हिस्सा है और इसका किसा सारे हिस्सा आपको बंते हुए देखने को मिल जाएंग अपने आपको establish किया तो जब हम कन्योज की बात करते हैं इसके मैं duplicate बना लेता हूं जिससे कि मुझे आगे काम आते रहेंगे आप लोग तो दुबारा से draw करिएगा अलग-अलग page में आपको मालूम है कि जो वर्धनवंश है वर्धनवंश में प्रमुक्षासक हुए हमारे हर हर्षवर्धन का जो राज्य है इसमें शुरुवाती तोर पर जो इनकी राजधानी है वो थानेश्वर है थानेश्वर ठीक है तो जो थानेश्वर है वो यहां कहीं आप देखोगे आपको थानेश्वर देखने को मिलेगा इस जगह पर दिल्ली के पास में पंजाब का कन्नौज पे मौखरी वंश के शासकों का शासन हुआ करता था तो बाद में इन्होंने कैपिटल जो है वो ट्रांसफर करके क्या कर ली कन्नौज कर ली ठीक है कन्नौज बाद में इन्होंने कैपिटल ट्रांसफर करके क्या कर ली कन्नौज कर ली अब इस तरीके से तो राजधानी राब यह कन्नौज जो है हर्शवर्दन के सामें बहुती प्रमुख केंद्र के तौर पर उपरा और बहुती प्रमुख व्यापारी केंद्र के तौर बन करके उभरता है तमान सारे भारत और पश्चिम जो देश हैं वहां के जो व्यापार ह रहे हैं उन्हें व्यापार के जो प्रमुख मार्ग हो रहे हैं वो इसी कन्नौज से हो करके गुजर रहें इनफेक्ट पश्चिम भारत दक्षिन भारत मध्य भारत और पूरी भारत को भी उत्तर से पूरव की तरफ करने का काम यह कर रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट को शासन देखने को मिला लेकिन आठवी शतापदी के आरंब के समय में यहाँ पे यश्व वर्मन नाम के एक विक्ति ने शासन किया है 725 ईसवी के आसपास उनका शासन शुरू होता है यश्व व्र्मन यश्व वर्मन का शासन रहा तकरीबन 725 725 इसवी से शुरू हुआ और 725 इसवी से ले करके तकरीवन 753 इसवी के आसपास तक यानि कि मोटे-मोटे तौर पर लगभग 25 वर्ष के आसपास तक इनोंने आपर शासन किया ठीक है तो 753 इसवी तक इनका शासन हमको देखने को मिलता है तो ये थोड़ा strong कर पाया, reorganize कर पाया जो कन्नौज है उसको इनके एक दरवारी कभी हुआ करते थे वाकपती वाकपती ने प्राकृत भाषा में एक लेख लिखा है जिसका नाम है गौडवाहो तो गौडवाहो में कन्नौज के जो वर्मन वंश है यशो वर्मन का जो वर्मन वंश है तो आप कन्नौज के जो वर्मन का इतिहास जो है वो गौडवाहो में आपको देखने को मिलता है जो इनके दरवारी कभी वाकपती ने लिखा था इसके अलामा नालंदा अभिलेख या नालंदा में कुछ लेख लिखे गए है ठीक है नालंदा बिहार का हिस्सा है आपको मालूम है और नालंदा जो बिहार का हिस्सा है यहाँ पर आप देखेंगे नालंदा लेख है यह नालंदा लेख भी इनके बारे में यशो वर्मन के बारे में जानकारी देता है इसके अलामा कलहड ने राजतरंगडी लिखी जिसमें कश्मीर का इतिहास लिखा गया तो भई आप दे है, नालंदा में कुछ लेख लिखे गए वो लेख इनका इतिहाज बताते है और इसके आलावा राज तरंगणी में भी इनके कुछ लेख हमको देखने को मिलते हैं ये यशोवर्मन में के साथ ही मिल करके कश्मीर के एक राजा हुआ करते थे कारकोट वंश के एक राजा हुआ करते थे उन्होंने इनके साथ मिल करके कह सकते हैं कि अरबों से युद्ध किया था कई जगों पर मलेच्छों से युद्ध करने की बात इसी तरीके से लिखी हुई देखने को मिलती है ललिता दित मुक्ता पीर जो थे वो कश्मीर के इनके समकलिन शासक हुआ करते थे तो इनके पश्चात यशो वर्मन के पश्चात वहाँ पे आयुद वंशी वंश के जो शासक है उनका शासन हो गया तो आप देखिए वर्धन वंश हुआ फिर वर्मन वंश हुआ और वर्मन वन्ष और वर्धन वन्ष इन दोनों के पश्चात में कन्नौज में आपको आयुद वन्षी शासक देखने को मिलेंगे आयुद वन्षी शासक कन्नौज में कुछ आपको आयुद वन्षी शासक देखने को मिलेंगे आयुध वंशी शास्को में वज्रायुध, इंद्रायुध और चक्रायुध ये तीन प्रकार के लोग मिलेंगे बज्जरायुद इंद्रायुद इंद्रायुद का नाम important लिए आपको याद रखना है क्योंकि त्रिपक्षी संगर्ष जब होगा तो इन ही के समय में होगा आप लोगोंने त्रिकोणी या तिपक्षी संगर्ष के बारे में सुना होगा और एक हैं चक्रायुद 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 जो है वो इंद्रायुद के भाई है तो ये तीन शासक हैं जो कन्नौज पे रूलिंग कर रहे हैं ये कन्नौज पे जो है वो शासन कर रहे हैं ये कन्नौज का जो इलाका है इस पे रूल कर रहे हैं और इनहीं के समय में त्रिपक्षिय संघर्ष शुरू होता है, हास तोर से इंद्रायुद के समय में त्रिपक्षिय या त्रिकोणिय संघर्ष जो है वो शुरू होता है, अब आप कहेंगे कि सर त्रिकोणिय संघर्ष में तो हमने पाल प्रतिहार और राश्चकूट ये तिहार वंशी शासक हैं, वो इन से सत्ता चीन लेते हैं, और इनको पदचिद करके कन्नौच पर अधिकार कर लेते हैं, फिर बाकी की सत्ता जो जैसे पाल नरेश हैं, वो आक्रमन करेंगे, फिर जो राश्च्रकूट हैं देक्षन से, वो फिर आक्रमन करेंगे, तो कभी कोई कभी कोई कभी कोई कभी कोई जीता रहेगा शुरुवात में राशकूट शासक धुरूफ जो है वो विजेता जो है वो गोचित होते हैं प्रारंब में बाद में फिर इस चीज को ले करके बार-बार लड़ाई जगड़े चलते रहते हैं तो कभी इंद्रायुद वहां पर सा तो ये मैंने आपको बताया कि ये कंणोज के यशो वर्मन वन्ष है तो यशो वर्मन वन्ष के साथ साथ कंणॉज में आपको आयूद वन्षी सासन भी यही पर देखने को मिल जाता है फिले अगर हम कश्मीर के वंश को इसी में समझने का प्रयास करें तो पौराणिक कथां ये कहती हैं कि कश्मीर के जो पहले शासक हुए वो रिशी कश्यप थे और उन्ही के नाम पर यहां की जगे का नाम कश्मीर हुआ और फिर बाद में काफी लंबे समय तक उनके जो वंश जित्यादी है उन वंश जो ने यहां पर शासन किया ठीके तो कश्मीर की इतिहास की शुरुवाद जो है वो कश्यप रिशी से हो रही है कश्यप रिशी से और ऐसा पुराणों में वरनित किया गया पुराणों के अनुसार और फिर राज तरंगणी इत्यादी आती है और दूसरे फिर बाद में आधुनिक साहित आते हैं वो ये स्विकार करते हैं कि यहां पर कुछ समय तक इन लोगों के पश्याद इनके वंशजों के पश्याद वंशजों के बाद मोरे वंशी सासक अशोग मौरे का शासन यहाँ पर रहा और इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता कि अशोग मौरे के बाद उसका बेटा जालोख जो है जो वो राजतरंगणी में लिखा हुआ है क्योंकि तो अशोग के एक बेटे है जिनका नाम है जालोख उन्होंने यहां से शासन किया जालौक जालौक भी मौरे है जो अशोक का बेटा है वो यहां से शासन करता है कहते हैं कि अशोक ने यहां पर श्री नगर बसाया है ठीक है अशोक ने यहां पर एक जगा बसाई है जिसका नाम है श्री नगर, तो आप लोग श्री नगर तो जानते ही हैं, तो वो श्री नगर अशोक के द्वारा बसाया गया, ऐसा कहा गया फिर जालोग जो है, वो यहाँ पर हिंदू सभिता का विकास करते हुए नजर आते हैं फिर उसके बाद, मौरियों के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर कुशाण आ गए मौरियों के बाद इसी कश्मीर में कौन आ गए? कुशाण आ गए, कुशाणों में आप लोगों को याद होगा कि कनिश्क जो है, उसने यहीं पर, कनिश्क ने, इसी जगह पर कुंडल वन में कुंडल वन में चतुर्थ बौद्ध संगीती का आयोजन किया था, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, यह तो खूब पढ़ चुके हैं आप और इसने यहाँ पर कनिश्क पूर नाम का एक शहर भी बसाया था कनिश्क पूर अब इसको उन्होंने जब भारत पर आक्रमण किया तो तत्कालीन समय में गुप्त शासक हुआ करते थे जिनके बारे में कल मैंने चर्चा करी थी नर्सिंग गुप्त बालादित्य तो नर्सिंग गुप्त बालादित्य से जब मिहरकुल पराजित हुआ पश्चिम में तो वो पराजित होकर के कश्मीर भागा ये कल मैंने आपको लिखाया तो वो जाकर के कश्मीर में शर्ण लेता है फिर कश्मीर के राजा की हत्या करके एक साल तक वहीं पर शासन करता है तो ये है कश्मीर का प्रारंभिक इतिहास जो हमने आपको यहाँ पर बता है, यह कश्मीर है, यहाँ वाला हिस्सा, यह कश्मीर है, इधर कन्नोज है, ठीक है, तो यह राजवंशी हिस्से देखने को मिलते हैं, अब कश्मीर के इन राजवंशी हिस्सों के बारे में अगर हम अलग से वंशों के बारे में पढ़ना शु कश्मीर का है लेकिन इसी कारकोट वंश को पढ़ने से पहले में एक important information आपको दे देना चाहता हूँ कि अगर आप इसे कोई state PCS क्योंकि states की कुछ यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ है तो अगर आप state PCS की त्यारी कर रहे हैं किसी भी state PCS की त्यारी कर रहे हैं तो state PCS में ओडिशा, पंजाब, असम, हर्याना, जारखंड, पश्यमंगाल, जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर का कारकोट वंश पढ़ रहे हैं तो जो लोग जम्मू कश्मीर के तो उनके लिए बहुत आज ही है, ठीक है, 10 मही से इसमें क्लासे शुरू हो चुकी है, और इसमें admission लेने की जो अन्तिम्तिती है, वो 13 मही है, तो आप लोग जल्दी से एक काम ये कर सकते हैं, कि ये online batches हैं, ये आपके online batches हैं, इन online batches में अड्मिशन लेने के लिए, नियून्तम शुलक में अगर आपको questions मिलेंगे, mcqs आपको मिलेंगे, books मिलेंगी, crux मिलेंगे, जो crux का जो format है वो आपको मिलेगा, ठीक है, यह सारी चीजे notes वगरा सब आपको available कराये जाएंगे, prelims, mains, सारी चीजों की preparation इसमें होगी, pre से लेकर के mains तक की, ठीक है तो यह foundation batch है, लेकिन इसमें pre और mains की live classes आपको मिल रही होंगी, तो बिल्कुल भी देर मत कीजे, विरद live code का इस्तेमाल करिए, और विरद live code के साथ आपको यह batch मात्र 14,999 मिल जाएगा, जबकि यह batch 19,000 के आसपास का है, तो आप 14,000 में इसको 14,999 में आपसे प्राप्त कर सकते हैं, इसके अलाम अगर आप UPSC के preparation कर रहे हैं, यह आपको 29,999 में 27,999 में माफ की जाएगा, आपको यह batch मिल जाएगा, जिसमें 18 किताबों का set भी उपलब्द होगा, और यह batch Hindi Medium वाला batch है, यह आपका 7 मही से शुरू हो चुका है, और इसमें admission almost close हो चुके हैं, तो बस आज अंतिम है कि आप इसमें admission ले लें, इसके बाद इसमें admission close हो जाएगा, तो इसके लिए भी आप विरद live code का इस्तेमाल क कर सकते हैं, maximum discount आपको इसमें मिल जाएगा, साथी साथ अगर आप optional की त्यारी करते हैं, तो कई सारे optional से यहां पर शुरू किये जा चुके हैं, जिसमें से PSIR और जो आपका history है, यह शुरू हो चुका है batch 6 मही से, और शुरू होने वाला है आपका भूगोल का और हिंदी साह इत्यका, इसमें भी आप विरद लाइब कोड का इस्तेमाल करके maximum discount प्राप्त कर सकते हैं, 15,9999 में आपको मिलेगा, किसी प्रकार की समस्या है, तो आप हम से discuss कर सकते हैं, विरद.दुबे, इसमें टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे आप कहीं पर भी खोज करके, आप हम 96 से लेकर के 855 इसवी के आसपास तक आपको मिलता है, जिसके संस्थापक जो है, वो आपको दुरलभ वर्धन मिलते हैं, दुरलभ वर्धन, तो दुरलभ वर्धन जो है, कश्मीर का जो ये राजवन्ष है, यहाँ पर आपको कारकोट वर्ष मिलेगा, यहाँ पर आपको का एक व्यक्ति उन्होंने शासन किया, दुरलभक के बाद इनके जो बेटे हैं उन्होंने शासन किया है, जिसमें दो बेटे चंदरपीड और तारापीड का नाम आता है, चंदरपीड और तारापीड ये पहले शासन करते हैं, लेकिन जो प्रमुक्षासक है, वो प्रमुक्षा देखने को मिलता है ये ललिता दित्ति की उपाधी धारन करते हैं ललिता दित्ति की उपाधी धारन करते हैं कश्मीर का सबसे बड़ा विस्तार जो है वो इन्ही के समय में हुआ है सरवाधिक शक्तिशाली शासक के तौर पर इनको जाना जाता है कन्योज के जो यशोवर्मन शासक आपको मैंने देखा बताया उनके समकालिन माना जाता है कुछ समय तक उन्होंने दोनोंने मिलकर के संग भी बनाया लेकिन बाद में यशो वर्मन को इन्होंने पराजित भी किया और कन्नौज पर अधिकार कर लिया है तो आप यहां पर मोटे मोटे तौर पर देखेंगे तो इनका जो शासन है वो बहुत बड़े विस्तार पे हमको देखने को मिलता है परारंभिक तोर पे उन्होंने कमबोज और तुर्की वाले जो रीजन्स हैं वो सब यह वाला जो प्रांथ है यह सब उन्होंने तकरीबन जीता है और इधर से आप देखेंगे तो यह जो तिबबत वाला रीजन है यह पूरा रीजन भी उन्होंने यह कवर किया है तो एक बड़ा सा, एक बहुत विशाल सा प्रांत जो है, वो उन्होंने प्रारंब में ही establish किया हुआ है, ठीक है, प्रारंब में ही establish उन्होंने किया हुआ है, ठीक है, ये वाला हिस्सा, ये वाला, ठीक, ये एक बहुत बड़ा सा हिस्सा जो है, उन्होंने यहाँ पर establish किया हुआ है आप इसको जो है थोड़ा कन्नौस तक भी extend कर सकते हैं ऐसे करते हुए यह ठीक है तो यह हिस्सा आपको फिल होते वे दिखाई देगा तो यह कश्मीर में कारकोट वंश हुआ यह आपका कश्मीर का कारकोट वंश हुआ यह शुरुवात में इन्होंने किया प्रारंब में इन्होंने किया उर्सके बाद तुरको अरुकों को भी उन्होंने पराजित किया इनका नाम इसलिए भी important है क्योंकि यही ललिता दित्य हैं जिनोंने कश्मीर में एक सूर्य मंदिर का निर्मान कराया है और उस सूर्य मंदिर का क्या नाम है मारतंड सूर्य मंदिर और इसी मारतंड सूर्य मंदिर को रीकंस्ट्रक्ट कराने की बाद जमुकर्समी सरकार कर रही है और ये भी कर रही कि इसको रिकंस्ट्रक्ट कराने के बाद हम यहाँ पर ललिता दित्यमुक्तापीड की मूर्ती भी बनवाएंगे तो ये शासन रहा इसके बाद इन्होंने दक्षण में काफी बड़े विजय अभियान रखे कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि इनका विजय अभियान जो है वो दक्षण में भी काफी दूर तक फैला रहा और एक बहुत बड़े राजवन्ष को उन्होंने स्टैबलिश किया है अब ये जो है कुछ अलग-अलग लोगों का अलग-अलग तरीके का मानना है कि ऐसा था भी या नहीं भी था परन्तु फिर भी ऐसा विभिन्न साहित्यों से हमको खास तोर से जो आपकी राज तरंगडी है वो ये बताती है कि बहुत ही विशाल सामराज अशोग जैसा विशाल सामराज जो है इसने इस्टाबलिश किया था तो महान शासकों में ये भी एक रहे है पर उसक्यात बहुत साशक इसके बाद आते जाते रहे जिसमें जया पीड है विनिया दित्ते जिनका नाम रहा है ललिता पीड रहे उत्पल पीड जो है इस वन्ष के अंतिम शासक हुए तो कारकोट वन्ष का जो अंतिम शासक है वो कौन है अंतिम शासक है उत्पल पीड उत्पल पीड जो है वो इस वन्ष के फिर लास्ट में अंतिम शासक हुए तो ये आपको पुरा कारकोट वंश है आपर फैला हुआ देखने को मिलेगा ठीक है कारकोट वंश के बाद जम्मू कश्मीर में उत्पल वंश आया उत्पल वंश के बाद उत्पल पीड एक शासक भी हुए उसके बाद उत्पल वंश भी आया ठीक है तो अगर हम वंशों की बात करें तो कारकोट वंश है कारकोट के बाद उत्पल वंश है ठीक है ये भी जमू कश्मीर का ही है ये भी आपको जमू कश्मीर का ही मिलेगा इसके बाद आपका लास्ट में लोहार वंश है लोहार वंश है ठीक है, ये भी आपको जमू कश्मीर में ही देखने को मिलेगा, अंतिम शासक के तौर पर आपको लोहारवंश के शासक देखने को मिलेंगे, उत्पलवंश में रानी दिद्दा का नाम आप लोगों ने हो सकता है, सुना हो, तो रानी दिद्दा इसी में फेमस थी, महिला शा सिकाओं में ही रानी सूर्यमती, जो की लोहारवंश से हैं, सूर्यमती, इनका जो है शासन आपको देखने को मिलता है, तो ये है आपका कश्मीर का इतिहास, कश्मीर के इतिहास के पशात, अब हम चलेंगे पूर्व की ओर, ठीक है, अब हम चलेंगे पूर्व की ओर, और ज यह आपका नेपाल वाला हिस्सा है, यह आपका ऐसे भूटान वाला हिस्सा है, क्योंगी खाली-खाली लग रहा था, तो मैंने उसको थोड़ा सा बना दिया, पूरू में कामरूप, कामरूप वाला जो रीजन है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, यह, यह पूरा हि हिस्सा है, कामरूप में वर्धन वन्ष है, कामरूप में आपको वर्धन वन्ष देखने को मिलेगा, कामरूप में आपको वर्धन वन्ष देखने को मिलेगा, 350 से ले करके 650 के आसपास तक, कामरूप वन्ष, कामरूप का, ठीके, यह आपको वर्धन वन्ष देखने, आपक कामरूप का वर्मन वंश आपको देखने को मिलेगा ये इसमें खास तोर से पुश्य वर्मन जो है ये संस्थापक के तोर पर आपको देखने को मिलते हैं तो संस्थापक इसके कौन है पुश्य पुश्य वर्मन अब ये बहुत छोटा-छोटा एतिहास है जो मैप पे हमें आपर समझना पढ़ रहा है या पढ़ेगा समुद्र गुप्त के समकाली ने एक शासक हुआ करते थे जिनका नाम था पुष्य वर्मन जिन्होंने इसकी स्थापना करी थी इनकी राजधानी हुआ करती थी प्राग जोतिश पुर ठीक है तो प्राग जोतिश पुर जो है जो असम का ही हिस्सा था इनका ठीक है ये प्राग जोतिश पुर प्राग जोतिश पुर ये इनकी राजधानी यानी की कैपिटल हुआ करती थी अब इसी समय आप लोगों ने जब उत्तर भारत में हर्षवर्धन का समय देखा कामरूप के शासक थे आप लोगोंने कहानी सुनी होगी कि जब यहां पर गौड बंगाल में गौड का शासन हुआ यह मैंने थोड़ा ज्यादा नीचे तक बना दिया है इसको हम लोग अगर थोड़ा छोटा करना चाहें तो क्या होगा एक बार देख लेते हैं अगर हो जाए गौड नरेशवा करते थे जिनका नाम था शशांक और आप लोगों को मालूमी है कि यह शैव थे और इन्हों ने जो हर्षवर्धन की बहन है और उनके जो पती हैं उनकी हर्त्या करी थी तो उसका बदला लेने के लिए हर्षवर्धन ने पूरव की और कैंपेंग किया था तो भासकर वर्मन नाम के एक व्यक्ति थे तो हर्ष के समकालीन जो हुए वो कौन हुए भासकर वर्मन तो भासकर वर्मन ने इनके साथ संधी करी थी तो वो भी एक कामरूप के ही शासक हुआ करते थे तो यह हिस्सा आपको सौन्ज में आ गया इसी में हम एक हिस्सा वर्मन पंजाब का शाही वंश है शाही वंश आप इसे शाही वंश कह सकते हैं या हिंदू शाही वंश कह सकते हैं अब इसका भी बड़ा रोचक इतिहास है वासुदेव नाम के एक व्यक्ति थे जो कुशाणों में अंतिम कुशाण माने जाते हैं ठीक है तो कुशाणों में अंतिम कुशाण कौन माने जाते हैं अंतिम कुशाण में वासुदेव का नाम लिया जाता है हलाकि इसको भी ले करके काफी मतभेध हैं कुशान जो हैं वो यूची ट्राइब के थे चाइना से आपको मालूम है तो यूची शाखा जो भारत में रह रही है वो इस वासुदोएक वेबाद लगभग लगभग एकदम नस्थ हो चुकी थी वो खतम हो चुके थे अपना सारा राज्य खो चुके थे लेकिन फिर भी इ यहां पर कहीं पर हमको देखने को मिलता है इन जगहों पर यह वाला जो हिस्सा है यह हमको थोड़ा सा शाही हिस्सा देखने को मिलता है यह हिंदू शाही वंस है यहां पर आप देखेंगे ठीक है तो यहां पर आपको शाही वंस देखने को मिलेगा शाही यह शाही शासक ह रहा था तो अंतिम कुशाण के तौर पर जो वासुदेव हैं वासुदेव के बाद के जो कुशाण है मतलब कुशाण तो है वो तो यूची ट्राइब ही है तो यूची ट्राइब जो है उसी यूची ट्राइब ने अपनी उपाधी ले लिए शाही और इसी शाही उपाधी क कर रहे थे उसी समय पश्चिम की तरफ से जो फारस का इधर पश्चिम की तरफ जाएंगे तो परशिया जोड़ जाएगा तुरंती फारस के आक्रमन कारी जो है ससानी आक्रमन कारी हुआ करते थे वो तो ससानी वंश ने इनके उपर आक्रमन किया उसके बाद हुडों के लगा हिंदू धर्म अपनाया हिंदू धर्म अपनाया और इसी वज़े से हम इनको हिंदू शाही वंश कहते हैं क्या कहते हैं हिंदू शाही वंश तो फिर इनका राज्य विस्तार इस तरफ भी हुआ ये धिरे धिरे विस्तार करते हुए ये जो है ये कराची तक भी आ गए इन्हो शाही वंश के लोगों का तो इन में एक राजा हुए जैसे जैपाल इन में एक राजा हुए जैपाल आप लोगोंने नाम सुना होगा जब भी आप पूर मधिकाल पढ़ते हैं इसलामी काक्रमण कारियों का नाम सुनते हैं तब आप जैपाल का नाम सुनते हैं। 964 से ले करके 111 इसवी तक इनका शासन रहा। ये सब आप लोगो ने पढ़ा हुआ है। इसको यहाँ पर दोराने कि आप शक्ता नहीं है मुझे। तो जो मुस्लिम शक्तियां हैं जब उन्होंने आक्रमण करना शुरू किया तो पंजाब की ओर ये भागे। तो इनका जो इंसर्शन है यहाँ से इधर की ओर इधर की ओर एक्स्टेंशन होना शुरू हुआ इस वाले जोन में इस वाले इलाके में। ये वाला जो इलाका है ये पंजाब की ओर आना शुरू करते हैं ठीक है विदेशी जो आक्रमण कारी हुए इन आक्रमणों के कारण ये जो है पंजाब की ओर आए पंजाब की ओर ठीक है और पंजाब की ओर से ले करके पश्यमोत्तर भारत तक इनका यहां से शासन जो है वो यहां अफगानिस्तान तक अगर इसलामिक शासक आ चुके हैं, इसलामिक शासकों में सुबुक्तगीन जो है वो गजनी पर जो है अधिकार कर चुका था, तो उसे अंदाजा हो गया कि अब ये पूरफ की तरफ और आएगा जरूर, इसलिए जल्दी से जैपाल ने दिल्ली, अजमेर, कन्नौज और कलिंजर, ठीक है, आप मानके चलिए ये दिल्ली, यहां पे ये अजमेर, यहां पे मानके चलिए कि आप कन्नौज और कलिंजर, ठीक है, तो ये जो चार शासक हैं, इन चार शासकों का संग बना करके, दिल्ली, अजमेर, कन्नौज और कलिंजर, कलिंजर जो है न मैं यहां से थोड़ा सा और अलग बना देता हूँ यह आपका यह ठीक जगा नहीं है कलिंजर के लिए कलिंजर थोड़ा आपका बांदा की तरफ मिलेगा तो यह आप यहां पर ड्रॉ कर सकते हैं तकरीबन इस जगा पर ठीक है यह तो यह आपका कलिंजर है कलिंजर यहाँ पर आपका नौज लिख सकते हैं यहाँ पर आप अजमेर लिख सकते हैं ठीक है और यह तो आपका दिल्ली है तो दिल्ली अजमेर कनौज कलिंजर इन लोगों का एक संग बनाया इसने संग बना करके सुबुक्तगीन से सामना किया लेकिन ये पराजित हो गया इसके बाद महमूद गजनवी ने सुबुक्तगीन के उत्रा दिकारी के तोर पर काम किया तो महमूद गजनवी ने फिर 1001 इस्वी में इन ही के समय में भारत पर आक्रमन किया है तो ये वही समय है जब यहाँ पर गजनवी का आक्रमण हुआ महमूद गजनवी का आक्रमण आपको देखने को मिलता है महमूद गजनवी से जब यह पराजित हो गया तो इसने अगनी में कूद करके आत्मत्या कर ली और उससे पहले अपना राज्य है वो आनंदपाल को सौंप दिया आनंदपाल ने आगे चल करके 2013 इसवी तक आनंदपाल जो है इन्होंने 1001 से ले करके 2013 इसवी तक फिर आगे चल करके शासन किया तो यह आनंदपाल हुए और आनंदपाल ने भी कलिंजर दिल्ली अजमेर का जो संग बना हुआ था उसमें उज्जैन और ग्वालियर को भी जोड़ा उज्जैन और ग्वालियर ठीक है ग्वालियर तो उज्जैन और ग्वालियर जो है उज्जैन और जो ग्वालियर है इनको भी संग में मिलाया और संग में मिला करके इन पश्मी आकरानताओं से लगातार जो है इनसे सामना किया फिर आगे चल करके त्रिलोचन पाल आए फिर आगे चल करके भीम पाल आए भीम पाल अंतिम शासक हुए और इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि पश्चिमोतर का जो शाही वंश है यह पश्चिमोतर का पहला हिंदू वंश हुआ जो पश्चिम मोतर का हिस्सा आपको दिग्या होगा और यहां का भी हिस्सा आपको जो वर्धन वंश था कामरूप का जो हिस्सा था वो आपको देखने को बिल जाएगा कामरूप के साथ साथ हमें पाल वाला हिस्सा भी बता देना चाहिए था लेकिन पर कोई बात नहीं हम इसको अलग से थ जाएंगे ठीक है बंगाल में भंगाल में पालवंश, ये भी बहुत प्रसिद्राह है, ये भी बहुत ही प्रसिद्राह है, पूर्व मद्यकाल में, तो आपको जैसा कि मैंने बताया कि यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो हिस्सा था, ये जो हिस्सा था इसमें शशांक और शशांक को जब पराजित किया तो हर्ष ने बंगाल तक शासन अपना फैला दिया तो हर्ष और शशांक के बाद ये जो बंगाल का जो हिस्सा है यहाँ पर पाल वंश की शुरुवात करी है धर्मपाल ने ठीक है किस ने शुरुबात करी है धर्मपाल जो है इसके संस्थापक है और इनके बारे में लखीमपूर लेख है जो इनके बारे में जानकारी देता है लखीमपूर लेख से जानकारी मिलती है इसके अलावा देवपाल का मुंगेर लेख जो है या मुंगेर अभी लेख जो है उससे भी पालवन्ष की जानकारी हमको देखने को मिलती है नारायन पाल हुआ करते थे तो उन्होंने भागलपुर इनका भागलपुर तामरपत्र है तामरपत्र तो भागलपुर तामरपत्र से भी इसके उधानम को देखने को मिलते हैं और आज के समय में जो बांगला देश है वहाँ पे एक बादल इस्तम्भ है इन्हीं का बादल इस्तम्भ इनसे भी हमको पाल नरेशों की जानकारी मिलती है तो आप लखीमपुर ठीक है देवपाल जो मुंगेर का इलाका है बिहार में ठीक है जो यह आप बादल का हिस्सा देख सकते हैं और यह भागलपुर का हिस्सा देख सकते हैं भागलपुर का हिस्सा देख सकते हैं तो ओवरॉल यहाँ पर यह चार लेख आपको यह लेख आपको यहाँ पर देखने को मि जलते हैं अलग-अलग यहां से आप इन लोकेशन में देख सकते हैं चीजों को और उनके इतियास की जानकारी ले सकते हैं इसके अलामा यहां पर एक और नाम आपको इंपोर्टेंटली याद रखना होगा इसमें जो सन्स्थापक है वो धर्बपाल नहीं है अगर यहां पर हम संस्थापक की बात करते हैं तो सन्स्थापक में नाम धर्मपाल ना करके क्या आएगा गोपाल गोपाल जो है वो इसके संस्थापक है धर्मपाल का ये लेख है धर्मपाल का ये लखीमपुर लेख है देवपाल का ये मुंगेर लेख है नाराणपाल का ये भागलपुर तामर लेख है तो ये लेख हैं जो सोर्सेज हैं तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि संस्थापक के तौर पर गोपाल है, 750 से लेकर के 770 इस भी के आसपास तक उन्हों ने शासन किया, तो इन्हों ने कुछ सिक्षा केंद्र इस्टैबलिश किये थे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी द्वारा इस्टैबलिश किया गया सिक्षा केंद्रों में, एक तो ओधन्तपुर सिक्षा केंद्र आपका रहेगा, ओधन्तपुरी, ओधन्तपुरी सिक्षा केंद्र, और दूसरा जो है नालंदा, आप यहाँ पे कहीं पे नालंदा लिख सकते हैं, नालंदा, ठीक है, मैप थोड़ा सा डिस्टब हुआ है, पर कोई बात नहीं, अब कलमसम जगे आपको वहाँ पर पता चल रही है, एक्जैक जगा तो ऐसे भी नहीं यहाँ पर दिखाई जा सकत हुए थे, त्रिकोणिय संघर्ष हुए थे, यह हैं धर्मपाल, इनी को राष्टकूट शासक ध्रूब जो हैं उन्होंने पराजित किया था, और यह वत्सराज से भी पराजित हुए थे, जो प्रतिहार शासक हुआ करते थे, उनसे पराजित हुए थे, फिर इनके बाद द नारायन पाल हैं, इसके बाद पतन होना शुरू हो जाता है, फिर राज्यपाल हैं, गोपाल दुती हैं, विग्रह पाल दुती हैं, ऐसे करके, कई सारे शासक पालवंश में आते और जाते रहते हैं, तो पालों का जो शासन है, वो हमको यहाँ पर देखने को मिलता है, और पालों का शासन का जो शेत्र है, वो यहाँ से ले करके अगर प्रभावकारी शेत्र देखें, तो यह प्रभावकारी शेत्र जो है, वो इनका है, यह इतना पूरा प्रभावकारी शेत्र जो है, वो पालों का हमको समझ में आता है, यह पूरा हिस्सा, ठीके, तो यह आपका पालवंश है यहाँ पर आगर आप देखोगे ठीक है यह अगर आप देख सकते हैं तो यह आपका पूरा पालवंश हमको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा यह यहाँ पर पालवंश है ठीक है फिर इसी बंगाल में आपको सेनवंश भी देखने को मिलेगा का सेनवंश एक हज़ार पांच इस्वी में सामंत सेन के से इसकी शुरुवात होती है विजय सेन का देवपाड़ा अभिलेग जो है वो इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है बल्लाल सेन का नेहरी अभिलेग है लक्षमन सेन का जो है वो अभिलेग है ये सब इनके सोरसें के तौर पर जाने जाते हैं तो बंगाल से ही सेनवंश और बंगाल से ही पालवंश दोनों हैं दोनों इसी जगह पर शासन कर रहे हैं सेनों के बारे में ये कहा जाता है कि मूल रूप से आरकाट प्रदेश के कहीं से बिलॉंग करते थे तो सेन जो है इनका जो मूल रूप है मूल रूप से आरकाट से बिलॉंग करते थे किस से बिलॉंग करते थे आरकाट से आरकाट प्र तो आरकाट या करनाठ ऐसे बोलाया था करनाठ प्रदेश पश्चमी आंद्प्रदेश का हिस्सा है ठीक है आंद्प्रदेश का पश्चमी हिस्सा और करनाठ का उत्री हिस्सा ठीक है आरकाट लिख करके हम यह पर करनाठ लिखने तो ज्यादा अच्छा रहेगा करनाठ ठीक है तो करनाट क्या है पश्चमी आंद्रप्रदेश का हिस्सा और उत्तरी करनाटक का हिस्सा यहां से बिलॉंग करते थे लेकिन जब यहां पर इस बंगाल के शासन वाले इलाके पर जब कुल्चरी और कुल्चरियों का जो शासन है वो चेरी शासक कहलाते हैं जो आपके बुंदेलखंड के आसपास यहाँ पर देखने को मिलेंगे और फिर यहाँ पूरब तक उडिशा तक आपको आते होए देखने को मिलेंगे तो जो कल्चुरी शासक हैं उनके और चोलों के आक्रमन बार-बार बंगाल पर होने लगे और बंगाल जो है, वो कमजोर हो गया, तब उसी समय सेन जो है, वो पश्चम मंगाल में राढ में जाकर के बसना शुरू करते हैं, और वहाँ पर सेन वंस का establishment होना शुरू होता है, सामन सेन के माध्यम से, तो यह आपका बंगाल में इस तरीके से यह वाला इलाका है, अब इस में दूसरे हिस्से के अगर हम बात करें, तो कुछ राजपूत राजजे आएंगे, कुछ क्या आएंगे, राजपूत राजजे आएंगे, कुछ यहाँ पर हमको राजपूत राजजों के उपर भी चर्चा कर लेनी चाहिए, जो आपको इसी मैप में देखने को मिल जाएं आप राजपूत राजजयों में एक नाम आपका गुर्जर प्रतिहार वंश का आएगा है प्रतिहार वंश यह बहुत इंपॉटेंट है त्रिपपशी संगर्ष में एक महत्वपून स्थान रखते हैं इनके संस्थापक जो है वो नागभट प्रथम है नागभट प्रथम ये इनके संस्थापक के तौर पर जाने जाते हैं ये आपने पढ़ा भी होगा और कन्नौज जो है इन्होंने अपनी इसमें एक शासक हुए वत्सराज तो जो वत्सराज है बेसिकली इन्होंने इत्रिप कन्नौज देखने को मिलेगा ठीक है कन्नौज ये राश्टकूट शास्कों का इलाका आपको देखने को मिलेगा इससे पहले अगर हम देखेंगे तो पूर में ये मंदौर वाला जो इलाका है मंदौर राजस्थान का जो इलाका है वहाँ पर ये शासन किया करते थे मंदौर म जैनी कि पश्वी परदेशों का इनका निवास इस्थान है और इनी के ध्वंसा विशेसों पर बाद में आगे चल करके बहुत सारे राजपूत राजवन जो है वो स्टैब्लिश हुए तो इनों ने अपना प्रसार जो है काफी हद तक किया मतलब अगर आप देखोगे तो य यह पूरा हिस्सा जो है वो कन्नौज वाला जो है यह हिस्सा आपको यह इस तरीके से पूरा देखने को मिलता है यह वाला पोर्शन तकरीबन लगभग लगभग अगर आप देखोगे तो यह प्रतिहारों का मिलेगा यह प्रतिहारों का इलाका आपको देखने को मिलेगा ठीक है, ये प्रतिहार, और इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर देख रहे थे अभी, तो इसी को ले करके यहां यह आपका यह बंगाल का जो शासन है वो आप देख रहे थे पूरा यह बंगाल का जो शासन आप देख रहे थे वो यहां पर तो यहां पर आप देख रहे थे कि बंगाल का शासक है शासन कर रहे हैं लगातार यहां बंगाल है और इसी में आप अग अगर आप दक्षण में देखेंगे तो यह राष्टकूटों का शासन हो जाएगा इसी में अगर आप देखेंगे तो यह जो है आपका हिस्सा पूरा जो है वो राष्टकूट शासक है यहाँ पर तो यह राष्टकूटों का शासन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इतने ही हिस्से में, सब इसी में mix हो रहा है, ठीक है, क्यों, क्योंकि सभी को कन्नौज के उपर क्या करना है, आधिपत्य करना है, तो सभी कन्नौज के उपर आधिपत्य करने के चक्कर में, इस क्षेत्र को क्या कर रहे हैं, विजित करने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है, सभी जो ट्रेंगल मैंने आपको बताया है तो इसमें आपका ये प्रतिहार हो गए यहां पर ये राश्टकूट रहेंगे यहां पर ये कौन रहेंगे ये आपके राश्टकूट शासक है और ये आपके पाल है तो पाल प्रतिहार और राश्टकूट इनी तीनों के बीच में काफी लंबे समय तक आपने देखा कि त्रिपक्षी संगश चलता रहता है और यही जो आपके जो गुर्जर प्रतिहार वंश हैं इनी गुर्जर प्रतिहार वंशों का जब समापन हुआ तो इनी के ध्वनसावशेसों पर आप देखेंगे बनारस और कन्नौज के गढ़वाल वंश ने अपने आपको इस्टैब्लिश किया है तो यह कन्नौज का हिस्सा हो गया यह बनारस का यहां पर हिस्सा हो गया तो बनारस और कन्नौज दोनों जगहों पर बनारस से ले करके बनारस से लेकर के कन्नौस तक का जो इलाका है ये गहडवाल का है गहडवाल वन्श के सासकों का है ये गहडवाल वन्श के सासक हैं जिनमें आप एक नाम देखते हैं संस्थापक तो इसके चंद्रदेव हैं अंतिम शासक जो हैं वो हरिश चंद्र हैं लेकिन आप लोगों न प्रत्विदाच चौहां तृती के समय में आपने देखा होगा कि जैचंद्र इसी वन्षकेक शासक हुआ करते थे इसके अलावा यहीं पर आप देखोगे अजमेर है इसी जगा पर कहीं पर आपको यह अजमेर देखने को मिलेगा मैं किसी दूसरे कलर से दिखाने का प्रयास करता हूँ यहां पर आप मान के चलिए कि यह क्या है यह अजमेर है अजमेर इसी अजमेर से इसी अजमेर से शासन आपको देखने को मिलेगा शाकंभरी यहीं पर एक जगा है शाकंभरी शाकंभरी देवी के नाम से जगा है शाकंभरी और शाकंभरी शासक हुए एक जिनको चाहमान वंश के शासकों के तोर पर जाना जाता है तो यहीं पर शाकंभरी के चाहमान वंश जिसमें आपने पृत्विराज चोहांतृती का नाम सुना होगा राय पिथोड़ा जिनको कहा जाता है वाकपति राज यहां के पहले शासक हुए फिर यहीं पे मालवा का जो रीजन है जिसने अपनी राजधानी यहां पर उजयनी बनाई यह उजयनी तो यहां पर मालवा का रीजन आपको देखने को मिल रहा है मालवा से परमार शासक परमार शासक जो हैं वो शासन करते हैं तो ये परमार जो हैं, वो परमार वण्ष है, मालवा से हैं, ये वहां के राजपूत राजा हैं, उसके बाद यहीं पर आपको धार डिस्टिक्ट देखने को मिलेगी, धार धार जिला देखने को मिलेगा, धार में भी इनोंने अपने आपको कैपिरल के तौर पर थोड़े सम ये बुंदेल खंड का इलाका है पूरा ऐसे मान के चलिए ये, ये पूरा का पूरा जो पोर्शन आप देख रहे हैं, ये बुंदेल खंड है, इसको आप किस रूप में जानेंगे, बुंदेल खंड के रूप में, और बुंदेल खंड में चंदेल शासक हुए, चंदेल शास या जे जाग भुक्तिशासक भी इनको कई जगों पर कहा जाता है चंडेलों को और अगर आप देखेंगे तो इनकी गशे कि अब इसी में आप लोगोंने ननूक नाम सुनाओन थे circum-ad53 देव का नाम आप लोगोंने सुनाओगा यदेः परमल का नाम सुनाओया परमल इसके बहुत ही महान शासक हुए आला उदल का भी नाम आप लोगों ने सुना होगा बहुत बड़े योध्धा हुआ करते थे वो इनकी कई सारी राजधानिया रही इनकी राजधानी कभी कलिंजर हुई ठीक एक्ट इनकी राजधानियों के तोर पे आप देखेंगे कभी कलिंजर कभी महोबा यह भी बुंदेलखंड का इलाका है और कभी खजुरा हो तो कलिंजर यही कई आप देख लीजे यहाँ पे महोबा देख लीजे और यहाँ पे आप खजुराहों देख लिए तो इमी तीन जगहों पर निकी जो है वो capital ये रही है ये राजधानिया रही है ये क्या रही है यहां पर इनकी capital रही है राजधानिया रही है ये राजपूर्ट राजवMich है जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाए इसके बाद आप लोगों को कुछ और भी यहाँ पर एक दो राज्य और याद रखने चाहिए मैपिंग में जैसे त्रिपुरी के कल्चुरी चेदी वंश हुए तो त्रिपुरी के कलुचेरी चेदी वंश ये भी एक शासन आपको देखने को मिलेगा ये भी एक इंपॉर्टेट शासन है बुंदेलकंड छेत्र में यह स्थित है तो बुंदेलकंड छेत्र जो है वह आपको यहीं पर देखने को मिलेगा ये काफी बड़ा सा यहां पर यहां पर तो एक बुंदेल-खंड गाय आपको देखने को मिलता है ये को रे के उत्तर्प्रदेश ओर आऊ नि TU ठीके ऊद्धर प्र आप लोगोंने महाभारत काल में एक शासक का नाम सुना होगा शिशुपाल तो शिशुपाल भी इसी क्षेत्र का शासक हुआ था जिसका व्यद जो है स्रिक्रिश्ण ने किया था सोला महाजनपदों के सह में आप लोगोंने चेदीवंश का नाम सुना होगा जिसकी राधानी शुक्ती मती हुआ करती थी तो बुंदेल खंड जो है बुंदेल खंड का जो दक्षणी इलाका है खास तोर से जैसे ये बुंदेल खंड है तो उसका ये दक्षणी रीजन हो गया ये वाला हिस्सा और यहां से लेकर के जो दक्षण में और जाएंगे जो जबलपूर तक का जो रीजन मिलता है जबलपूर मान के चलिये कि यहाँ तक है तो इसको आप यहाँ तक और फैला सकते हैं ये तो मुख्य तोर से बुन्देल खंड का दक्षनी हिस्सा और वहाँ से लेकर के जबलपूर तक का जो हिस्सा है ये आपके त्रिपुरी के कल्चिवरी में आता था जो कि पूरब में अपना प्रभाव बढ़ाता चला गया और काफी हद तक वो अपने प्रभाव को उडिसा के तटिये मैदान तक भी ले जाने का प्रयास करता है तो यहीं जबलपुर में ही एक जगा है जबलपुर में ही जगा है त्रिपुरी जबलपुर में ही जगा पढ़ती है त्रिपुरी तो जबलपुर ज़ाला जो इलाका है ये आपका जबलपुर और इसी जबलपुर में जगा है त्रिपुरी यहीं त्रिपुरी के ही कल्चेरी वंश के शासक हुआ करते थे इसलिए इनको त्रिपूरी के कल्चुरी वंश कहा जाता था यहां के पहले शासक हुआ करते थे कोकल प्रथम यहां पे प्रथम शासक कौन हुए प्रथम शासक हुए कोकल कोकल फर्स्ट यह इसके कल्चुरी वंश के पहले शासक हुआ करते थे और विजय सिंग जो है वो इसके अंतिमशा सकती तो एक राज्य जो है वो आपको तकरीबन इस हिस्से में आपको देखने को मिलेगा ठीक है एक हिस्सा जो है आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तकडिकर यहां से पूर्वी की तरफ आजएं तो पष्चिन में गुजरत के चालुक्य और सोलंकी वंश का शाषन हुआ करता था तो चालुक्य और सोलंकी वंश का जो शासन है वो भी काफी मतलब प्रभाव शाली और बड़े शासन के तौर पर देखने को मिलता है यह तक्रीबन इस तरीके का हिस्सा आप लगा सकते हैं अनुमान में ठीक है यह वाला जो reason है पूरा यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको जो है चालुक के वंश देखने को मिलेगा यह इनी को हम सोलंकी कह सकते हैं सोलंकी शासक वतलब गुजरात के गुजरात के सोलंकी शासक और चालुक के वंश है वह आपको आप देखने को मिलेगा जिसमें मूल राज प्रथम का नाम आप लोगों को याद होगा 942 से मूल राज प्रथम ने जो है गुजरात के सोलंकी वंश का establishment किया है इनकी राजधानी जो है वो अनहिल वाड़ा हुआ करती थी यहां कहीं पर आप देखेंगे तो अनहिल वाड़ा जगा है अनहिल वाड़ा तो अनहिल वाड़ा जो है इनकी capital हुआ करती थी राजधानी हुआ करती थी गुजरात में एक जगा पढ़ती है वर्तमान समय में पाटन वहां पर यहां के एक प्रसिद्ध शासक हुए जिनका नाम हुआ भीम प्रथम यहां के एक प्रसिद्ध शासक हुए जिनका नाम क्या हुआ भीम प्रथम भीम प्रथम जो 1022 से 1064 तक के समय में आपे शासक बने रहे थे इन्ही के समय में 1026 के समय में इनसे पहले एक शासक ओर हुए फिर ये भी शासक बने तो 1026 में आप देखेंगे 1022 से इनका शासन शुरू होता है 1026 में सोमनाथ मंदिर पर 1526 में सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण ठीक है किसका महमूद गजनवी का आक्रमण होता है भीम दुती जो थे वो भी एक महत्यपूर्ण शासक हुए उन्होंने 1188 शासन किया भीम दुती वो 1188 इनका शासन देखने को बिलता है तो ये भीम दुती ही थे जिन्होंने 1188 में गोरी को पराजित किया था मुहम्मद गोरी को महमूद गोरी को और इन्होंने 1195 में 1178 में आप देखेंगे इन्होंने गोरी को पराजित किया गोरी पराजित हुए और 1195 में आप देखेंगे कि यह जो एबक है कुत्बुद्दीन एबक यह कुत्बुद्दीन एबक भी इनसे पराजित हुआ 1195 के आसपास लेकिन फिर 1197 में एबक ने 1197 में एबक ने पराजित किया तो इस तरीके से यह आपका पश्षिम का एक राजवंश है जो आपको यहाँ पर छोटा सा देखने को मिलता है आई होप कि आपको मैप में मद्यकालिन भारत से पहले के जो राजजी हैं वो समझ में आए होंगे ठीक है उनकी मैप में आलमोस्ट लोकेशन आपको क्लियर हुई होगी जाने से पहले मैं एक बार फिर से आपको रिमाइंड करा देना चाहता हूँ कि अगर आप स्टेट PCS की त्यारी कर रहे हैं तो तुरंत आप विरत लाइब कोड के इस्तेमाल से यहाँ पर फाउंडेशन बैच सक्षम बैच 3 जो है उसमें आप जोड़ सकते हैं जिसमें एडमिशन लेने के अंतिनतिती 13 माई है UPSC की परप्रेशन कर रहे हैं तो GS Foundation बैच P2I आप ले सकते हैं इसमें एडमिशन लेने की तिथी आज हो चुकी है अगर एडमिशन लेना है तो जरूर मुझे आप कॉंटेक्ट करके बताएगा आपका एडमिशन हो जाएगा 27,999 रुपय में आपको ये बैच मिल रहा है औ और अगर आप कोई Optional लेना चाहते हैं तो 15,999 में इतिहास PSIR यानि की राजनीती विज्ञान और अंतराष्टी संबंद भुगोल और हिंदिय साहित ये चार Optional में से कोई एक Optional आप परचेस करना चाहते है तो बिलकूल परचेस कर लिए विरत लाइब कोड का आप इसमें विरत लाइब कोड को आप कहीं पर भी नोट कर ले ठीक है और आप हमें V-I-R-A-D-L-I-V-E यह हमारा कोड है और V-I-R-A-D-D-U-B-E-Y विरत.दुबे इस नाम से आप हमें टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम में आप हमें सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम में आपको PDF म दी जा चुकी है आप अपना ख्याल रखिएगा बढ़ियां से त्यारी करिएगा बढ़ियां से मैपिंग कीजिएगा फिर मुलाकात करेंगे अगले हफ़ते तब तक के लिए धन्यवाद हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS Hindi